Hello everyone, this is Shivani Prajapati and आज हम क्या देखने वाले हैं कि हम अपने mind की जो रिटेनिंग पावर है उसको कैसे इंक्रीज़ कर सकते हैं, कैसे हम जो भी पढ़ते हैं वो हमें ज़्यादा देर तक, ज़्यादा टाइम तक याद रहे, इसके लिए हम क्या-क्या कर सकते हैं, है ना। तो पहले तो मैं एक चीज़ बताना चाहूँगी कि जब हम पढ़ते हैं ना तो हम आजकल इतने इम्पेशेंट हो गए हैं कि हम कुछ भी चीज़ को जल्दी जल्दी ख़त्म करने की कोशिश करते हैं, तो वो नहीं करना है हमको। आपको ये पता है ना कि हमारे mind में जो भी चीज़, जो भी थॉट ज़्यादा टाइम तक रहता है उसे हम याद भी ज़्यादा टाइम तक रखते हैं, ठीक है। तो यही चीज़, यही टेक्निक का हमें यूज़ करना है। जब भी हम रीड करें किसी भी चीज़ को तो हमें स्लोली करना है उसको, सारी चीज़ों को समझते हुए। हर वर्ड जो है ना, जो कि हमारी नज़रों के नीचे से निकल रहा है, उसका जो टोटल, टोटली हमें उसे पता होना चाहिए कि उसका मतलब क्या है, क्या वो कहना चाहता है, ठीक है। तो सबसे पहली चीज़ तो यही है कि हमें स्लोली रीड करना है, ठीक है, बहुत स्लोली स्लोली रीड करना है। नेक्स्ट थिंग क्या है, रीड विद पेशेंस। अब जैसे कि मैंने कहा कि हमारे अंदर बिल्कुल भी पेशेंस नहीं है, हमें क्या है, हमें एक बुक उठानी है और जितना जल्दी हो सके उसको कंप्लीट करने की हम कोशिश में रहते हैं। तो ये बिल्कुल नहीं होना चाहिए, हमें ना एक अंदर पेशेंस होना चाहिए कि हमें रीड तो करना है, कंप्लीट भी करनी है बुक, बट हमें क्या करना है, हमें इसमें से जितनी भी इंफॉर्मेशन है, जितनी भी नॉलेज है, उस सबको गेन करना है। तो उसको गेन करने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारे अंदर उस बुक को रीड करते हुए, उस कंटेंट को पढ़ते हुए पेशेंस हो। उसी के साथ हम अच्छे से उस चीज़ को ग्रैब कर पाएंगे, उस चीज़ को रिटेन कर पाएंगे। जब हमारे अंदर ही नहीं गई वो चीज़, जब हमारे mind के अंदर ही नहीं वो कंटेंट पहुंचा है और हम जल्दी, बस हमारे अंदर ये है कि हम किस तरह से जल्दी ख़त्म करें, उस चक्कर में हम उसको सही से रीड ही नहीं कर पाते। तो ये चीज़ भी बहुत ध्यान रखने वाली है ताकि जो भी वर्ड्स, जो भी सेंटेंसेस, जो भी फ्रेजेस हमारे mind, हमारी आँखों के नीचे से निकल रहे हैं ना, वो हमें ज़्यादा टाइम तक याद रहें या फिर हम उनको अपनी प्रैक्टिकल लाइफ में भी यूज़ कर पाएँ। नेक्स्ट थिंग है कि don't engulf too much in one go. हम जैसे कि मैंने अभी अभी यही चीज़ बताई थी कि हम बहुत सारा चीज़ ना एक साथ कंज्यूम करने की कोशिश करते हैं। हम खाना खा रहे हैं तो हम कोशिश करते हैं कि हम जल्दी जल्दी सारा ख़त्म कर दें क्योंकि हमें फ़ोन चलाना है या फिर कुछ और काम करना है। तो क्योंकि फ्यूचर जो आ, हमारे टारगेट्स हैं वो हमारे mind में हमेशा रहते हैं, तो उस चीज़ की वजह से हम बहुत ज़्यादा इम्पेशेंट हो जाते हैं कि मुझे जल्दी ये करना है, फिर जल्दी से ये करना है, फिर जल्दी से ये करना है। वो जल्दी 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 के चक्कर में ना सारा फस बन जाता है। तो इस वजह से हमें क्या करना है, थोड़ा थोड़ा, मतलब कि अगर आपने <clears throat> एक टारगेट बनाया है कि मुझे ये बुक इतने दिन में कंप्लीट करनी है। मैं बुक का एग्जांपल ले रही हूँ, this can be academic content और एनीथिंग। तो अगर हमने ये टारगेट बनाया है कि मुझे ये बुक इतने दिन दिन में कंप्लीट करनी है, तो ऐसा नहीं है कि आज जितना हो सकता है मैं कर लेती हूँ, आज पचास पेज पढ़ लेती हूँ, भले ही मुझे कुछ नहीं समझ आया, ऐसे नहीं करना है। आ, तो हमें थोड़ा थोड़ा मतलब उसको उस चीज़ को ना डिस्ट्रीब्यूट कर लेना है कि आज मैं इतना करूँगी, फिर नेक्स्ट डे इतना, फिर नेक्स्ट डे इतना, पर इत, ऐसे करूँगी कि मुझे ना हर चीज़ याद रहे बाद में जाके। ऐसा ना हो कि अरे यार मैंने पढ़ा क्या था, मैं तो भूल गई। तो भूलने वाली चीज़ नहीं होनी चाहिए, आराम से पढ़ो उस चीज़ को एकदम पेशेंस के साथ। Revise whenever you get time. अब अगर एकेडमिक कंटेंट है, अगर स्टोरी है तो आपको रिवाइज़ करने की इतनी कोई ज़्यादा नीड नहीं पड़ती है। बस ये है कि आपको वो फ्रेजेस दोबारा पढ़ने का मन है, वो जो कंटेंट है उसमें बहुत अच्छा था तो उसको दोबारा पढ़ने का मन है, तो आप फिर से एक बार बुक को पढ़ने लगते हैं। पर अगर एकेडमिक कंटेंट है, है ना, तो उस कंटेंट को हमें दोबारा पढ़ने की, दोबारा रिवाइज़ करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, प्रैक्टिस की ज़रूरत होती है, क्योंकि एक बार में नहीं याद होता है। एकेडमिक कंटेंट एक बार में नहीं याद होता है। तो हमें क्या करना है, हमें उसको जितनी बार हो सके रिवाइज़ करना है। आप नोट्स बना सकते हैं। देखिए नोट्स बनाने की एक टेक्निक होती है, पहले तो एक बार जो भी चैप्टर है ना उसको रीड कर लो अच्छे से। जब वो रीड कर लिया है, एक बार अपनी आंखों के नीचे से निकाल लिया उस चैप्टर को, उसके बाद फिर से एक उसी चैप्टर को रीड करना है, पर किस तरीके से करना है कि लाइन बाय लाइन नोट्स बनाते चलना है। मतलब कि जो भी इंपॉर्टेंट पॉइंट लग रहा है ना, तो मैं पहले से वन रीडिंग में पता लग जाता है कि क्या-क्या चीज़ें इंपॉर्टेंट है, क्या-क्या चीज़ें मुझे नोट्स में लिखनी है और किस तरीके से नोट्स बनाने हैं, नोट्स का फ्रेमवर्क क्या रहेगा। तो ये सारी चीज़ें पता रहेंगी अगर हम पहली बार रीडिंग, नॉर्मल रीडिंग कर लेंगे। दूसरी बार में हमने नोट्स तैयार कर लिए, अब उसके बाद तीसरी रीडिंग करोगे बुक की पर नोट्स के साथ, और फिर जब भी रिवाइज़ करो तो उसको सिर्फ नोट्स को रिवाइज़ करना है at the time of exams और when ever you want. ठीक है, तो ये एक टेक्निक होती है, ये मतलब टेक्निक I don't know, पर आ, ये एक तरीका है जो कि मैं फॉलो करती थी अपने स्कूल टाइम में और कॉलेज टाइम में टू सम एक्सटेंट। तो ये आप देख सकते हो कि कैसे कैसे हमें देखना है और this was all. इससे ना आप एक्सपीरियंस करके देखोगे खुद कि जो आपकी रिटेनिंग पावर है ना, जो आपको याद रहने लग रहा है, वो बहुत अच्छी हो जाएगी। मतलब कि सारी चीज़ें तो नहीं, पर बहुत सारी काफ़ी चीज़ें आपको पहले के कंपैरिजन में ज़्यादा याद रहेंगी। तो this was all for today guys, have a nice day.